अस्सलाम वालेकुम my dear student, हम chapter 4 की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं, The pride of Pakistan, Pakistan का फ़ख्र। आज हमारा क्वेश्चन है रीअरेंज लेटर फ्रॉम वर्ड्स। हमने रीअरेंज करना है, लेटर्स की तरतीब को दोबारा से अरेंज करना है जिससे नए वर्ड्स बनेंगे। ये हमारे पास आ, कुछ स्पेलिंग्स लिखे हुए हैं, लेकिन हमने इन स्पेलिंग्स को मीनिंगफुल बनाना है ताकि इनका हमें मानी समझ आ सके। तो ये क्या है, एम I L S C से क्या बनता है, स्माइल। आप देखें वही लेटर्स हैं जिनको हमने रीअरेंज किया है। तो स्माइल, स्माइल का मानी होता है मुस्कुराहट, और आपको पता है कि चेहरे पे मुस्कुराहट रखना जो है वो भी सदका है। हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट होती थी, तो आप भी अपनी मुस्कुराहट अपने चेहरे पे रखा करें ताकि आपको सुन्नत पे अमल करने का सवाब मिले। फिर ये क्या है, एम I L S C, वही स्पेलिंग है, इनको हम रीअरेंज करेंगे तो ये बन जाएगा माइल्स। आपको पता है कि जो अब तो किलोमीटर्स है, ये पैमाना पहले होता था जिसमें इंचेस, फीट और माइल के हिसाब से हम रास्ते को नापते थे, और मील इसको कहते हैं Urdu में माइल्स। तो इसके अलावा आप इनको अरेंज करें तो ये बन जाता है लाइम्स। आपको पता है कि लीमू जो होते हैं उनको लाइम्स भी कहते हैं, तो लाइम्स को Urdu में लीमू कहते हैं। तो देखें कि वही स्पेलिंग है, तो हमने उनको रीअरेंज करके तीन डिफरेंट तरह के मीनिंगफुल वर्ड बनाए। नेक्स्ट है हमारे पास P S double E H C. अगर हम इसको रीअरेंज करें तो ये बन जाएगा स्पीच। स्पीच कहते हैं तकरीर करने को, तकरीर करना। और अगर इसको रीअरेंज करें तो ये बन जाएगा चीप्स। चीप्स का क्या मतलब होता है, छोटे परिंदे की आवाज़ को चीप्स कहते हैं। फिर ये है N E A R L, ये क्या है, अगर हम इसको रीअरेंज करें तो ये बन जाएगा लर्न। लर्न करते हैं सीखना। तो वो कहते हैं कि बंदा गोद से गोर, यानी माँ की गोद से कब्र जाने तक सीखता है। तो आपको अच्छी आदत सीखनी है, डिग्री हासिल करने के साथ साथ आपको अपनी आदत और अमाल को भी अच्छा करना है, अपनी ज़ुबान को भी अच्छा करना है। तो हमेशा सच बोलें और अच्छी आदतें अपनाएं। फिर है ये है रीनल।
रीनल कहते हैं गुर्दे को, गुर्दे से मुतालिक हमारे जिस्म में दो गुर्दे हैं जिनको रीनल टिश्यू कहते हैं। तो गुर्दे से मुतालिक चीज़ों को रीनल कहते हैं, जिससे हमारा खून साफ होता है। फिर है T O M E N M, तो ये बन जाएगा मोमेंट। मोमेंट कहते हैं लम्हा। आप देखें कि घड़ी जो है उसको हर लम्हा जो है हमारी ज़िंदगी का, वो जैसे जैसे घड़ी घूमती है हाल माजी में तब्दील हो जाता है। तो हर लम्हे हर मोमेंट की कदर करें। फिर है ए टी एफ एच, अगर हम इसको रीअरेंज करें तो ये बन जाएगा फेथ, और फेथ का मानी होता है ईमान। हमारा ईमान क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह हम में से ज़्यादा लोग मुसलमान हैं और हम एक अल्लाह पे ईमान रखते हैं। जब हमें अल्लाह पे ईमान रखते हैं तो हमें अल्लाह पे तवक्कल करनी चाहिए कि अल्लाह ही हमारे लिए काफ़ी है, अल्लाह हमारा राज़िक है, अल्लाह हमारा खालिक है। हम बीमार भी होते हैं तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश होती है और फिर वही शिफा देने वाला है। हमें हमेशा सच बोलना चाहिए क्योंकि अल्लाह हमारे दिलों को भी जानता है और हमारे वक्त हर वक्त साथ है। और जब बीमार हों तो जादू टूने के ऊपर आमलों के पास ना जाएं, बल्कि दवा लेके और दुआ खुद करें। अल्लाह हमारी शहरग से भी करीब है और अल्लाह के ऊपर ट्रस्ट करें, अल्लाह के ऊपर एतमाद करें, ये हमारे ईमान का तकाजा है। फिर है ये आप देख रहे हैं O E R I D P, इससे तो कोई मीनिंग नहीं निकलता। अगर हम इसको रीअरेंज करें तो ये बन जाएगा पीरियड। पीरियड जो है वो मुद्दत को कहते हैं। आपके जो है वो पीरियड्स होते हैं क्लासरूम में, एक एक घंटे के पीरियड्स होते हैं, मुद्दत दौरानिया होता है जिसके बाद नया टीचर आ जाता है नई क्लास पढ़ाने के लिए। O you who believe fear Allah and speak words of truth, जो ईमान लाए हो अल्लाह से डरो और हमेशा सच बोलो। तो हमें हमेशा सच बोलना चाहिए। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।